मकर सकरांती का तेवार नजदीक आ रहा है और बाजारों में पतंगों की रोनक दिखाई देने लगी है और जैपूर में तो हर बार पतंग बाजी को लेकर खूब उच्छा दिखाई देता है और जैपूर में पुराने समय से ही पतंग बाजी का चलन चलते आ रहा है साथ ही यहां बनने वाले पतंगों की भी बाजारों में खूब डिमांड रहती है आज आपको ऐसे ही एक परिवार के बारे में बताएंगे जहां वर्सो से परिवार के सदेश पतंग बनाते आ रहे हैं वैसे जैपूर में सिर्फ पतंगें ही बनती है पतंग को उड़ाने वाला मांजा उत्तरपदेश के बरेली से जैपूर सहीद पूरे भारत में पहुंसता है लेकिन जैपूर में बनने वाली पतंगों की भी भारत में खुब डिमांड रहती है जैपूर में विशेश रूप से कागज की पतंगों का काम जादा होता है और जैपूर के चार दिवारी बाजार में कई लोग पतंग बनाने के कारूबार में लगे हुए है जैपुर के एजमेर गेट पर रहने वाले मुहम्मद सईद 65 सालों से लगातार पतंग बनाने का काम करते आ रहा है उन्होंने अब तक लाखोब पतंगे बनाई है और जीवन भर उन्होंने पतंग का ही कारुवार किया है मुहम्मद सईद 65 साल के हो गए है अब उनका परिवार इसी काम को आगे बढ़ा रहा है मुहम्मद सईद बताते हैं कि पतंग बनाने के लिए कागज कमान ठड़ा धागा और मेदा खाई जो नीला थोता और चीनी से बनती है जो पतंग को चिपकाने के लिए काम में लिये जाती है पतंग बनाने के कागज की एक रिम में लगबग 900 पतंग तियार होते हैं मुख्य रूप से पतंगे इनी सामान से बनती है पतंग बनाने के लिए सबसे बहले पतंग के कागज की कटिंग होती है इसके बाद कमान थड़ा धागे से पतंग के आकार में बारिक लकडी को सेट किया जाता है और मेदा घाई की साहिता से पतंग और कागज कमान थड़ा को चिपकाया जाता है कोची मिन्टों में एक पतंग बनकर तियार हो जाती है मुहम्मद सईद बताते हैं कि जब उन्होंने पतंग बनाना शुरू किया था तब बाजार में पतंगों की कीमत पचास पैसे हुआ करती थी और समय के साथ अब पतंगों की कीमत में काफी बदलाव आया है अब उनके द्वारा बनाए गई पतंगों की कीमत बाजार में पांच रुपे से लेकर बीस रुपे तक होती है साथी मुहम्मद सहीद बताते हैं कि उन्होंने ये पतंग बनानी की कला गुजरात के एहमदावाद से सीखी और जैपूर आकर उन्होंने पतंग बनाना शुरू किया और दीरे दीरे अपने परिवार के सदशों को भी पतंग बनाना सिखाया और अब परिवार के सदे से मिलकर मकरस करांती के सीजन में लगबग दो लाग पतंगे बना लेते हैं और बाजारों में उनके पतंगों की खूब डिमांड भी रहती है आई ये बात करते हैं वर्सों से पतंग बनाते आ रहे हैं मुहम्मद सहीद जी से तो आपने पतंग बनाने की जो शुरुआत की थी वो आज से सालों पहले की थी तो किस प्रकार से पतंगों की शुरुआत हुई और आपने ये पतंग बनाने की कला कहां से सीखी और जैपूर में क्या डिमांड रहती है पतंग बनाने के कला गुजरात से सीखिया हमदाबाद से पतंग की कीमत 50 पेसे थी कागज कवान 30 सब सस्ता आता था उस वकत में अब इस वकत तो बहुत महेंगा हो गया पत्मों की कीमत रहती है 15-20 रुपे तक बड़ी वाली ठीक है और इसके लाओ जो पन्नी की पत्में बन और में बनाते हैं अपने बड़ेलिस आता है जो फिल्यका होता है प्रविक आज़ेली आता है और बड़ेली में बनता मांज़ा जैपुर मं नहीं बनता जैपुर मने बनता में आनके